इंडिया में विदेशी फिल्मों की कहानी, म्यूजिक और गाने को चुराने का चलन बहुत पुराना है। और उसमें से कुछ आपके फेवरिट शोज भी हैं। उन्हीं चुराए हुए शो और कॉंसेप्ट का आज हम अपने वीडियो में परदाफाश करेंगे। इस शो को राजीव खंडिलवाल कृतिका कामरा ने होस्ट किया है। और शायद ये शो बहुत से लोगों को याद भी होगा। आपको बता दे कि ये शो भी कॉपिट था। इसे अमेरिकी शो दे न्यूज रूम से कॉपी किया गया था और इसके 132 एपिसोड आए थे। नमबर नाइन दिल मिल गए। ये नाम सुनके शायद आपको बहुत बड़ा जटका लगा होगा। क्योंकि ये शो हमारे बेहत पसंदिदा शोज में से एक है। और आपको बता दे कि इसका कॉंसेप अमेरिकी शो ग्रेज अनाटोमी से लिया गया था। नमबर एट बड़े दूर से आया है। इस शो का कॉंसेप थर्ड रॉक फ्रॉम दे संसे चुराया गया है। इस शो को 2014 से 2016 तक सब टीवी पर दिखाया गया था। एलियन्स पर बनी इस कहानी में सुमित रागवन, बक्तियार इरानी और तनाज इरानी जैसे आक्टरस ने क काम किया था। नमबर सेवन, ये शो शायद ही कोई भूल सकता है। इसमें अनील कपूर ने अपनी दमदार अभिने से सब का ध्यान अपनी तरफ खीच लिया था। इस शो को भी अमेरिकी सीरिस 24 से कॉपी किया था। आपको बता दे कि अमेरिकी शो 24 के 9 सीजन आ चुके है लेकिन इंडिया में अभी तक सिर्फ एक ही सीजन आया है। नमबर सिक्स जिनी और जूजू ये शो अमेरिकी शो ड्रीम ओफ जिनी से कॉपी किया गया है। इस शो में अली अजगर और जिया मानेक की क्यूट सी केमिस्ट्री ने लोगों का दिल जीत लिया था। नमबर फ इस शो के अब तक 12 सीजन आपने टीवी पर देख चुके हैं। और पहले सीजन का विजेता अभी जीत सावंत आज तक लोगों को याद है। आपको बता दे कि इस शो को अमेरिकन आइडल से कॉपी किया गया है। यहां तक कि शो का लोगों भी वही से लिया गया है। स्किल्स दिखाते हैं। और इस शो की थीम और कॉंसेप्ट विदेशी शो स्ट्रुक्ली कम डांसिंग और डांसिंग विद इस स्टार से लिया गया है। नमबर 2. कॉमेडी नाइड्स विद कॉपल शो को हर घर का बच्चा बच्चा जानता है। कॉमेडियन कॉपल शर्मा कौन बनेगा करोड़ पती। केबी सी को बिग बी यानि अमिताब बच्चन साल 2000 से होश कर रहे हैं। और इस गेम शो का कॉंसेप्ट लोगों को बहुत पसंद आया है। लेकिन इस शो के कॉंसेप्ट को UK के शो Who Wants To Be A Millenier से लिया गया है। दोस्तो ऐसे ही अमेजिंग वी कर दोस्तों आजिंगे वी यानि अमेजिंग है।